Hello hi and welcome back to yet another video. This is your programming friend Peeyush. स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे इस python के सीरीज में। हम बहुत आगे निकल चुके हैं python में, और अभी तक हमने क्या क्या सीखा है। हमने इस डेटा टाइप में अपने लिस्ट कंप्लीट किया है। लिस्ट जिसमें हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी चीजें लिखते हैं एलिमेंट्स वो लिस्ट में आते हैं। फिर हमने देखा टपल्स के बारे में। टपल में आप एलिमेंट्स लिखते हो, मतलब टपल में भी आप लिस्ट जैसा ही लिखते हो, बट जो उसमें आप एनक्लोज किस में करते हैं, आप आप ब्रैकेट्स में करते हैं, ओपन एंड क्लोज ब्रैकेट में जो उसमें आप होता है, ठीक है। अब इसी लिस्ट और टपल में क्या था कि आप एक तरीके, आप जैसे सिर्फ आप एलिमेंट्स डाल सकते थे, जैसे कुछ चीजें हो गई जैसे ये फूड आइटम्स या कुछ भी, मतलब एक स्पेसिफिक चीज आपने कुछ इसमें डाल दी। एक और भी डेटा टाइप बनाया गया जिसमें क्या है, जिसमें आप की और वैल्यू डाल सकते हैं। जैसे कि अगर सपोज करो आपको किसी यूजर का डेटा स्टोर करना है तो आप उसमें कैसे स्टोर करेंगे। नेम एक वेरिएबल बनाएंगे, नेम के अंदर उसका नाम होगा, एज होगी, एज के अंदर उसका एज होगी, date of birth, date of birth के अंदर उसकी डेट ऑफ बर्थ होगी। तो इस प्रकार से चीजें होंगी। तो हम इस तरीके की चीजें आप लिस्ट या टपल में तो नहीं कर सकते। आप या तो दो लिस्ट बनाओ, एक में सारे वेरिएबल्स लिखो, एक में फिर उसकी वैल्यूज लिखो, बट ये एक बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग चीज रहेगा। इसलिए एक और डेटा टाइप आता है जिसको हम बोलते हैं dictionary. तो अगर आप dictionary पढ़ने के लिए आए हैं तो ये बहुत ही अच्छा वीडियो है। हम इसमें पूरी डिटेल में बात करेंगे कि python में dictionary क्या होती है। तो dictionary dictionary को अगर मैं थोड़ा सा एलेबोरेट करूं तो इसमें हम जो लिखते हैं, इसमें क्या होता है, इसमें लिस्ट ऑफ वर्ड्स लिखे जाते हैं जिनका कुछ मीनिंग होता है, ठीक है। जैसे पीपल का नाम, उनकी फेवरेट नंबर, या फिर कह सकते हो कि किसी का डे, पूरा डेटा, किसी का पूरा सब कुछ आप अगर उसके अंदर लिखना चाहो, जैसे आप किसी फॉर्म में लिखते हो। तो इसमें दो प्रकार के, एक एलिमेंट में दो उसके फीचर्स होते हैं। पहला होता है की और दूसरा होता है वैल्यू। की और वैल्यू, की में जो एसोसिएटेड वैल्यू जो है वो एसोसिएट होगी की से, मतलब की कोई सपोज करो एक तरह से यूनिक नंबर बोल सकते हो और उसकी कोई वैल्यू होगी। जैसे नेम, नेम एक वेरिएबल है और उसकी वैल्यू हम इधर देते हैं। वैल्यू में आप ये स्ट्रिंग दे सकते हो, आप ये इंटीजर दे सकते हो, आप ये फ्लोट दे सकते हो। और की और वैल्यू आपस में सेपरेट कैसे होंगे, कॉलन से। तो ये पूरा एक एलिमेंट बन जाता है इसमें, ठीक है, इसमें एलिमेंट बनता है। उदाहरण के तौर पे अगर किसी इंसान की एज जो है वो फाइव है तो हम इसको कैसे लिखेंगे, एज कोलन फाइव। तो एज जो हो गया वो की बन गया और फाइव जो था वो उसकी वैल्यू बन गई, ठीक है। तो ये dictionary होता है। चलिए हम अपने कोड एडिटर पे चलते हैं, यानी विजुअल स्टूडियो पे चलते हैं, और हम उधर इसको कोड करके देखते हैं कि किस तरीके से हम डेटा स्टोर करेंगे। हम आ चुके हैं अपने विजुअल स्टूडियो पर और अब हम यहाँ से थोड़ा सा अपने टॉपिक को बढ़ाएंगे और हम यहाँ मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ एक नया, अब हम मैं बना रहा हूँ जिसको हम बोलते हैं zero to advance, sorry intermediate, ठीक है, जीरो टू इंटरमीडिएट। हम जितने भी अपने कोड हैं इस इंटरमीडिएट वाले में करेंगे और जिसका जो सबसे पहला टॉपिक होगा वो क्या होगा हमारा dictionary.
ठीक है, dictionaries dot P Y. Okay, so dictionary हमने देखा, उसके अंदर की वैल्यू पेयर होता है। क्या होता है? Key value pair. What is this? Key और वैल्यू पेयर होता है। इसमें एक एक एलिमेंट में की होगी और हमारे पास वैल्यूज होंगी, करेक्ट। अब जैसे सपोज करो कि एक हम सिंपल सा एक क्वेश्चन बनाते हैं, जैसे यूजर डेटा हो गया, यूजर डेटा जो हमारी वेबसाइट पे जो यूजर आ रहा है उसका हम कुछ डेटा लिखते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले नेम, नेम हमने लिखा, नेम एक वेरिएबल है क्योंकि एक स्ट्रिंग है, तो हम इसको नेम ऐसे लिखेंगे और इसके अंदर हम क्या लिख देंगे, उसका नाम पीयूष, ठीक है, ये हो गया उसका पहला। हम चाहते हैं कि उसकी हमें age of birth, age date of age भी पता चले या फिर एज पता चले उसकी, डेट ऑफ बर्थ नहीं एज पता चले हमें उसकी, तो हम यहाँ पे एज लिखेंगे और एज के आगे मैं लिख देता हूँ सपोज करो कि ट्वेंटी, ठीक है, हमने ऐसे लिख दिया। तो ये जो है ये मेरी एक लिस्ट नहीं है, डेटा टाइप क्या बन गया हमारा, ये बन गया हमारा dictionary. आप इसका प्रिंट करके आप जब इसका देखोगे ना यूजर डेटा, और इसका हम देखते हैं टाइप क्या है, टाइप ऑफ यूजर डेटा। जब आप इसको रन करेंगे, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ टर्मिनल को, किल टर्मिनल, किल टर्मिनल, और हम इसको क्लियर करेंगे और मैं जाता हूँ C D dot dot C D zero two intermediate, clear करते हैं टर्मिनल और हम रन करते हैं अपना पहला कोड इसका। तो मुझे क्या मिल गया, क्लास डिक्ट मिल गया। क्या मिल गया मुझे, क्लास डिक्ट। अब इसमें हम वैल्यू कैसे प्रिंट करेंगे, how we can print the values. तो जैसे आपको पता है लिस्ट में हम कैसे करते थे, लिस्ट में हम इंडेक्सिंग लिखते थे, यानी जीरो वन टू। इसमें इंडेक्सिंग हम ऐसे लिखते हैं। देखो अगर मैं इसमें इंडेक्सिंग लिखने चला जाऊं, यूजर डेटा जीरो, मैं जीरोथ एलिमेंट में यहाँ पे प्रिंट कराता हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, देखो यूजर डेटा, और मुझे क्या मिल रहा है, यूजर डेटा की अरे जीरो कुछ है ही नहीं, क्योंकि इसमें ये dictionary है। dictionary में अगर आपको वैल्यू प्रिंट करनी है तो आपको उसकी की देनी पड़ेगी। यहाँ पे हमारे पास की क्या है, हमारे पास की है नेम। तो हम जब नेम लिखेंगे तो इससे एसोसिएटेड जो वैल्यू होगी पीयूष, ये मुझे यहाँ पे मिल जाएगी, राइट। सिमिलरली अगर मैं इसको कंट्रोल शिफ्ट डाउन करके मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ एज, तो अब जो मैं देखूंगा ना उसमें मुझे पीयूष और ट्वेंटी एज मिल जाएगा। तो ये एक इंडेक्स के तरीके से काम करता है, जो उसकी की होगी तो एक इंडेक्स की तरीके से काम करेगी। तो पहला क्या होता है, की होता है, और दूसरा क्या होता है, इंडेक्स होता है, ठीक है। तो सपोज करो अगर मैं ये चाहता हूँ प्रिंट मैं यहाँ पे करूंगा, जैसे प्रिंट यूजर डेटा, मैं इस पूरी dictionary को प्रिंट कर रहा हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे इसी तरीके से dictionary मिल जाएगी यूजर डेटा। मेक श्योर कि इसके एंड में क्या होना चाहिए, करली ब्रेस लगा होना चाहिए, ठीक है, करेक्ट, बहुत बढ़िया। अगर हमें Access करना है तो हमें सिंपल क्या करना है, इसको बस we need to enter the key of that value and हमें यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी। अगर हम चाहते हैं कि हम इसमें कोई वैल्यू ऐड करना चाहते हैं या फिर कुछ हम नया चीज ऐड करना चाहते हैं तो हम कैसे ऐड करेंगे, um, मैं इसको ऐसे ऐड कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिखूंगा एडिशन, एडिंग न्यू वैल्यू। तो न्यू वैल्यू ऐड करने के लिए हम क्या करते हैं, हम सिंपल हम यहाँ पे जो जैसे हम लिखते थे ना यूजर डेटा, यहाँ पे हम इंडेक्स नहीं डालेंगे, हम यहाँ पे की डालेंगे। की हम जैसे सपोज करो हम उसके लिखना चाहते हैं कि टाइप कैसा है या रोल हम लिखना चाहते हैं किस रोल का है, तो एक वेबसाइट में कौन कौन से रोल होते हैं, एडमिन हो गया, यूजर हो गया, यही लिखते हैं। तो हम इसका नाम रोल लिख देते हैं एडमिन, ये एडमिन है हमारा, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, यूजर डेटा स्क्वायर ब्रैकेट के की और इसमें हम वैल्यू लाएंगे, ठीक। अब जब मैं इसको प्रिंट करूंगा ना, प्रिंट यूजर डेटा, ठीक। अब देखो यहां तक अभी क्या था, नेम पीयूष एज ट्वेंटी, ये जो पिछला वाला था, इसमें हमने एक और ऐड कर दिया जो कि at the end of the dictionary जाएगा। तो रोल एडमिन, ये हमने एक नई चीज इसमें ऐड कर दी। तो अगर आपको ऐड करना है तो ऐड करने के लिए सिंपल से एक तरीका है कि आप ऐसे ऐड कर सकते हैं। एक जो डिफॉल्ट चीज होती है वो क्या होती है, डिफॉल्टली आपको क्या करना चाहिए, आपको यहाँ पे मतलब एक जो प्रॉपर वे है वो क्या है, आप ऐसे लिखने की बजाय, क्योंकि ये बार बार इसको ऐड करोगे, आप पहले क्या डालो यहाँ पे एक एम्प्टी dictionary आप क्रिएट कर दो। ये क्या हो गई हमारी एम्प्टी dictionary, ठीक है। अब इस एम्प्टी dictionary जब हो गई, अब हम इसमें यहाँ पे वैल्यू एंटर कर सकते हैं ऐसे, यूजर डेटा नेम, नेम के अंदर हमने क्या किया, हम यहाँ पे डाल देंगे पीयूष, ठीक है, पीयूष डाल दिया। फिर हमने यूजर डेटा लिखा और इसके अंदर हमने एज डाला, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, एज हमने लिख दी सपोज करो ट्वेंटी, ठीक। और अब जब हम यहाँ पे लिखेंगे तो हमें नेम और एज और रोल हमें यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया।
तो अब अगर सपोज करो हमारा एडिशन हो गया, यूजर डेटा को हमने ऐड किया, यहाँ पे एडिंग the value, मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है। अब अगर हम चाहते हैं इसकी वैल्यू को मॉडिफाई करना, ठीक, सपोज करो कि अब यहाँ पे जो यूजर हम इसमें ऐड कर देते हैं, दो तीन और ऐड करेंगे, चलिए ये हमने एक ऐड किया, कोई बात नहीं। सपोज करो इसको मॉडिफाई करना चाहते हैं, मैं इसका नाम मॉडिफाई करना चाहता हूँ, ठीक है, या एज में मॉडिफाई करना चाहता हूँ, एक साल बीत गया, अब एज में मॉडिफाई करनी है, तो कैसे करेंगे, बहुत सिंपल तरीका है मॉडिफाई करने का भी। जैसे आप एडिशन करते हो वैसे ही आपको dictionary का नाम लिखना है, की लिखनी है यहाँ पे, की सपोज करो मैं नेम को मॉडिफाई कर रहा हूँ और की लिखने के बाद आपको मॉडिफाई कर देना है। तो सपोज करो मैं यहाँ पे एज मॉडिफाई कर रहा हूँ, अभी हमने एज रखी है ट्वेंटी, मैं एज मॉडिफाई करके दो साल बाद ट्वेंटी टू लिखता हूँ, और जब मैं आप प्रिंट करूंगा ना यूजर डेटा, तो आप देखना कि ये पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा तीन प्रकार से, पहले ट्वेंटी है, अभी ट्वेंटी टू हो गया, यहाँ पे एडमिन लिख के आ गया, ठीक है। ये एक तरीका होता है कि आपको इसकी वैल्यूज को अपडेट करने का, ठीक है।
ठीक है। तो अब चलो, अब हमने मॉडिफाई कर लिया, हमने ऐड कर लिया, हमने इंसर्ट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, हम सपोज करो हमें डिलीट करना है, ठीक है। If I want to delete the delete कुछ भी, अगर मुझे कोई एलिमेंट करना है, ये सारी चीजें सेम है, बस आपको थोड़ा सा इसमें लिखने का पैटर्न चेंज होता है, ठीक। डिलीटिंग, डिलीट करने के लिए हमें क्या करना है, दो तीन मेथड है। पहला हम मेथड यूज करते हैं, एक हम पॉप यूज करते हैं, मैंने आपको बताया था, और दूसरा हम क्या यूज करते हैं, डिलीट मेथड का यूज करते हैं, डिलीट फंक्शन का यूज करते हैं। सपोज करो आपको कोई, जैसे आपको मान के चलो कि आपको यहाँ से आ, अभी हमारे पास जो dictionary है वो dictionary कैसी है, हमारे पास नेम, पीयूष, एज वगैरह ऐसे तरीके का कुछ है, ठीक है। मैं इसी को यहाँ से उठा के मैं नई dictionary यहाँ बना लेता हूँ। तो चलो हम यही dictionary लेते हैं जिसके अंदर हमारे पास क्या है, we have this many things, ठीक है। uh, यूजर नेम हमारे पास कौन है, पीयूष है, एज है, रोल है, एडमिन है। अब यहाँ से एज हटाना चाहते हैं, उसको मेरे पास एज का कोई मतलब ही नहीं बनता, मैं नहीं चाहता कि यहाँ पे एज लिखा जाए या कुछ ऐसा, तो मैं एज हटाता हूँ। तो एज हटाने के लिए हम क्या करते हैं, डिलीट मेथड यूज करेंगे। हम लिखेंगे यूजर डेटा और उसकी जो की होगी जैसे एज है, हम उसको यहाँ पे लिख देंगे, ठीक। और फिर हम इसको क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे, सिंपल सा यूजर डेटा हमने प्रिंट किया। तो देखो जब आप इसको यहाँ प्रिंट करोगे, तो जब आप एंटर करोगे तो अब यहाँ से क्या मिला, ये हमारा लास्ट वाला है, नेम और रोल बचा सिर्फ, खाली एज हमारा यहाँ से रिमूव हो चुका है, ठीक। अब मान के चलो अगर आपको पॉप करना है, पॉप में क्या होता है, डिलीट में क्या होता है, डिलीट में उसे सीधे डिलीट हो गया। हाँ, पॉप में क्या होता है, पॉप में आप क्या करते हो, उस जो जो डिलीटेड वैल्यू होगी उसको आप कहीं स्टोर कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं स्टोर करना चाहूँ डिलीटेड वैल्यू तो मैं कैसे लिखूंगा, यहाँ लिखूंगा पॉप, इस तरीके से। मैं कैसे लिखूंगा इसमें, आप यहाँ पे dictionary का नाम लिखें, यूजर डेटा डॉट पॉप आएगा और इसके अंदर आप उसकी की डाल दें। सपोज करो मैं यहाँ से I want to delete age, मैं यहाँ से फिर से डिलीट करना चाहता हूँ, इसको मैं यहाँ कमेंट कर देता हूँ, ओके। और अब मैं यहाँ से प्रिंट करूंगा कि डिलीटेड वैल्यू मेरी कौन सी है, ये वाली। तो जैसे ही मैं यहाँ पे लिखेंगे ना, I will just write, और मुझे यहाँ पे ट्वेंटी टू मिल जाएगा कि मैंने यहाँ पे डिलीट किया है ये चीज़, ठीक। और जब हम यहाँ से इसको प्रिंट कराएंगे ना अपने यूजर डेटा, तो मुझे कुछ ऐसा मिलेगा कि हमारी वो डिलीट हो चुकी है, ठीक। ये तरीका होता है। अब अभी तक तो हमने मॉडिफाई क्या किया, मॉडिफाइंग वैल्यू। अगर मुझे की को मॉडिफाई करना है, if I want to modify key, modify key, ठीक है, की अगर मुझे मॉडिफाई करना है मैं कैसे करूंगा? की मॉडिफाई करने का कोई एक सिंपल तरीका नहीं है। की मॉडिफाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको सिंपल पहले क्या करना पड़ेगा, first pop the value from old key and assign it to new key. Simple, बस इतना सा आपको सिंपल सा फंडा अपनाना है, पॉप करना है और करना है। जैसे सपोज करो अभी हमारे पास में क्या है, name Piyush, roll number admin, ये हमारे पास में है, ठीक, क्योंकि हमने डिलीट कर दिया है उसको। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे डालूंगा और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूंगा, इसको मैं कमेंट कर दूंगा ताकि ये मेरे पास रहे। तो नेम पीयूष रोल, अब मैं रोल हटाने के बजाय मैं यहाँ पे डेजिग्नेशन लिखना चाहता हूँ, या मैं इसका नाम चेंज करके मैं टाइप um, लिखना चाहता हूँ, यूजर टाइप है या एडमिन टाइप है, इस तरीके का। तो मैं क्या करूंगा, मुझे ओल्ड की पता है, मैं क्या करता हूँ, सपोज करो मैं ओल्ड वैल्यू यहाँ पे लिखता हूँ, ओल्ड वैल्यू लिखा मैंने, मैंने यूजर डेटा लिया, पॉप किया, और जिसकी वैल्यू मेरे पास अभी क्या है, रोल, मतलब रोल वाला की जो है मैं वो यहाँ से पॉप कर रहा हूँ। रोल की जब मैं पॉप करूंगा इसकी मुझे वैल्यू मिल जाएगी। अब मैं क्या लिखूंगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा यूजर डेटा, मैं न्यू वैल्यू यहाँ पे डालूंगा जो कि होगी टाइप, और इस टाइप के अंदर I will just write old value, ठीक है, ओल्ड वैल्यू लिखूंगा मैं, और मैं यहाँ से प्रिंट कर दूंगा यूजर डेटा। जब हम इसको ऐसे करेंगे तो अब देखो, अब रोल की जगह यहाँ पे टाइप हो गया है। इन दो लाइन को आप एक लाइन में भी कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं? इन दो लाइन को एक लाइन में कन्वर्ट करने का तरीका है यूजर डेटा न्यू वैल्यू आप इधर डालो, साथ में आप क्या कर दो यूजर डेटा डॉट पॉप और पुरानी वैल्यू यहाँ पे डाल दो। तो ये क्या करेगा, पॉप करके इसकी वैल्यू को यहाँ पे लिख के इसमें असाइन कर देगा। तो ये एक ही लाइन में आपको लिखना मिल लिखने से मिल जाएगा। समझ रहे हैं आप कितना इजी तरीका है इस चीज को करने का, पॉप करने का और ये सब कुछ, ठीक है। तो ठीक, तो इस तरीके से आप की और वैल्यू पेयर करके आप इसमें dictionary बना सकते हैं। हम आगे बहुत सारे कोड ऐसे करेंगे, फिर हम इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, आ, मिलते हैं कल, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।